वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने जो बजट प्रस्तुत किया है 2024-25 के लिए, इसमें सबसे बड़ी बात जो बताई, युवाओं को, करीब एक करोड़ युवाओं को प्रशिक्षण देंगे और पाँच हजार रुपए उसमें उनको स्टाइपेंड भी देंगे। आखिर इसके लेकर युवाओं को क्या लाभ है और देश को क्या लाभ है, इस बारे में हम पूछते हैं वरिष्ठ chartered accountant doctor NC Agrawal ji से। अग्रवाल साहब बताएँ, इससे देश को क्या लाभ है और युवाओं को क्या लाभ है?
इसने मधुर जी, वर्तमान सरकार ने अंतरिम बजट 2024 जो प्रस्तुत किया था, उस बजट में उन्होंने केंद्र में रखा था कि हमें युवाओं को केंद्र में रख करके योजनाएँ बनानी है। और उसकी जो घोषणा है, अब जो पूर्णकालीन बजट आया है उसके माध्यम से की गई है। इसमें युवाओं को उचित रूप से प्रशिक्षण देने के दृष्टिकोण से एक करोड़ लोगों का, युवाओं का लक्ष्य रखा गया है, जिसके लिए जो हमारे देश की बड़ी बड़ी नामी और प्रतिष्ठित कंपनियाँ हैं, उन कंपनियों के अंतर्गत चयन करके प्रशिक्षण के लिए भेजा जाएगा और वो उन कंपनियों में प्रशिक्षण प्राप्त करेंगी। उस प्रशिक्षण के संबंध में सरकार के द्वारा व्यय उठाया जाएगा और कंपनी के द्वारा जो भी खर्चे उसमें थोड़े बहुत किए जाएँगे, जो भी खर्चे होंगे, वो जो कंपनियों के ऊपर एक सीएसआर की योजना लागू की गई है कि उनके द्वारा अर्जित लाभों का एक निश्चित प्रतिशत कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के रूप में खर्च किया जाना है, तो उस सीएसआर के माध्यम से इन युवाओं के प्रशिक्षण पे धनराशि खर्च की जाएगी।
एक बार बताइए, जब ये लड़के प्रशिक्षित हो जाएँगे तो क्या इनको नौकरियाँ भी मिलेंगी या क्या इनका भविष्य क्या है कैरियर पॉइंट ऑफ व्यू से, या कंपनियों को क्या लाभ होगा जो प्रशिक्षण देंगे, या देश को क्या लाभ होगा?
हमारे देश में जो बहुत बड़ी युवा जनसंख्या है, आवश्यकता इस बात की है कि उनके कौशल को विकसित करके उद्यम में उद्यम के लिए उपयोगी बनाया जा सके। इस प्रशिक्षण के माध्यम से वे उद्यम के लिए उपयोगी बनेंगे और सेवाएँ प्रदान कर सकेंगे। साथ ही उम्मीद की जाती है कि जिन जिन संस्थाओं में ये प्रशिक्षण प्राप्त करेंगे, उनमें से काफी बड़ी संख्या उन्हीं उद्योगों उद्यमों में रोजगार प्राप्त करने में सफल होगी। इसी के साथ साथ उस प्रशिक्षण के आधार पर अन्य कंपनियों में भी ये अपने कौशल के आधार पर भली भांति उस कंपनी में कार्य कर सकेंगे, अच्छी वेतन के रूप में धनराशि प्राप्त कर सकेंगे, क्योंकि कौशल का विकास होना आवश्यक है। शैक्षणिक संस्थाओं में जो पढ़ाई होती है वो एक आधारभूत संरचना को बताती है, लेकिन जो तकनीकी भाषा, मैनेजमेंट की भाषा में कहा जाता है, मैनेजमेंट की भाषा में ऑन जॉब ट्रेनिंग, तो ये ऑन जॉब ट्रेनिंग सामान्य रूप से कंपनियां जिनको नौकरी के लिए सेलेक्ट कर लेती थी उनको देती थी, लेकिन अब सरकार इस योजना के तहत उस ट्रेनिंग को उपलब्ध कराएंगी।